हाय दोस्तों, मेरा नाम है Parag Pal और आप सबका एक बार फिर से स्वागत है मेरे इस नए वीडियो में। दोस्तों, लास्ट थ्री वीडियोस में हमने देखा है कि kanis method को कैसे एनालाइज किया जाता है और उसका यूज करके हमने ये फाइनल मोमेंट्स निकाले हैं। ये सारे के सारे फाइनल मोमेंट्स उसी प्रोसेस में हमने निकाले जो मैंने लास्ट थ्री पार्ट्स में आपको बताया है। अभी हमें क्या करना है, अभी हमें इसकी फाइनल बेंडिंग मोमेंट डायग्राम निकालनी है। लेकिन बहुत बार ऐसा होता है कि जो आपकी पोर्टल फ्रेम है उस पोर्टल फ्रेम के ऊपर, जैसे अग-, अ-, अभी अगर मैं आपको दिखाऊं, इस पोर्टल फ्रेम के ऊपर दोस्तों जो एक्सटर्नल लोड अप्लाई हो रहे हैं, जैसे ये 20 किलो न्यूटन, 30 किलो न्यूटन, तो उनका भी बेंडिंग मोमेंट डायग्राम आपको निकालनी पड़ेगी। ओके, तो सिंपल बेंडिंग मोमेंट डायग्राम और फाइनल बेंडिंग मोमेंट डायग्राम, ये दोनों डायग्राम को बना के आपको एक जगह पे मर्ज करना होता है, ठीक है। और this is one of the very important process. तो उसी चीज को ध्यान में रखते हुए हम सबसे पहले यहाँ पे क्या करेंगे, यहाँ पे हम हमारे जो सिंपल बेंडिंग मोमेंट डायग्राम के कैलकुलेशंस है वो वर्कआउट करेंगे। टॉप, जहाँ पे हमने ये टॉप यहाँ इस पर्टिकुलर इस पे जो लोड लगे हुए उनके लिए, ठीक है। लेकिन वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करता हूं कि प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए दोस्तों, क्योंकि इस जैसा चैनल आपको यूट्यूब के ऊपर मिलेगा जरूर, लेकिन इतनी अच्छी इंफॉर्मेशन आपको कोई देगा नहीं, ठीक है। मेरे चैनल का नाम Parag Pal है, इसको सब्सक्राइब करना मत भूलिए। और इस नोट्स को समझने के लिए और पढ़ने के लिए आपको मेरे इस वेबसाइट के ऊपर जाना पड़ेगा जिसका नाम है W W W dot civil notes dot com. Okay, चलो स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पे जो नेक्स्ट स्टेप है हमारी, हम नेक्स्ट स्टेप के ऊपर आगे चलते हैं, ठीक है। हम यहाँ पे कुछ लिखेंगे नहीं फिलहाल, ओके। जब फाइनल बेंडिंग मोमेंट डायग्राम सारे कैलकुलेशंस हमारे पास अवेलेबल है। लास्ट वीडियो जिस जिन लोगों ने मेरा देखा है उन सबको मैं बताना चाहता हूं कि ये सारे वैल्यूज को लेके अभी मैं आगे के कैलकुलेशंस करने वाला हूं। जो भी वैल्यूज आपको यहाँ पे दिख रही है सारी वैल्यूज को मैं फ्री बेंडिंग मोमेंट डायग्राम का यूज करके वहां पे पुटअप करूंगा, ठीक है। लेकिन उसके भी पहले इसी पर्टिकुलर पेज पे मैं मेरा दूसरा काम कर लेता हूं, ठीक है। वो ये है यहाँ पे, ठीक है, bending moment calculation, okay, bending moment calculation, okay, for beam loads. जो बीम के ऊपर हमारे लोड्स आए हैं उनके कैलकुलेशंस के बारे में हम यहाँ पे बात कर रहे हैं, ठीक है। तो देखिए हमारा जो ये टॉप वाला बीम है, ठीक है, हम सी और डी, सी डी बीम को ही यहाँ पे लेने वाले हैं क्योंकि बाकी के बीम को लेके मतलब नहीं है, ठीक है। ये हमारा सी डी बीम है, यहाँ पे इसका ये पर्टिकुलर एक सपोर्ट यहाँ पे हिंज और ये दूसरा हिंज सपोर्ट है। जो लोड इसके ऊपर लग रहा है वो लोड एक 20 किलोन्यूटन का यहाँ पे आ रहा है, 20 किलोन्यूटन, ओके, और ये का आ रहा है यहाँ पे 30 किलोन्यूटन।
ओके ना उसके बाद जो डिस्टेंस है this is one metre distance this is two metre distance and this is one metre distance. ये पॉइंट सी है, ये पॉइंट डी है। Here you can see C dash, you can see here D dash. ठीक है, अभी हमें क्या करना है, इसका बेंडिंग मोमेंट कैलकुलेशंस करने हैं, मतलब इसकी बेंडिंग मोमेंट डायग्राम निकालनी है, राइट। तो हम इस तरीके से इसको लेके आएँगे नीचे। जिन जिन लोगों को पता नहीं है कैसे बेंडिंग मोमेंट डायग्राम निकलती है देख लीजिए। सबसे पहले बेंडिंग मोमेंट निकालने के लिए सबसे पहले आपको रिएक्शन के कैलकुलेशन करने होते हैं। Okay, reaction calculation, reaction calculations कैसे करेंगे, सबसे पहले देखिए मैं सी पॉइंट के ऊपर समेशन करूँगा सारे फोर्सेस का। तो मैं यहाँ पे लिखता हूँ summation of okay moment at point C equals to zero. ठीक है, तो क्या होगा देखिए यहाँ पे ये जो फोर्स है this force is R C, okay, and this force is R D. तो यहाँ पे देखिए आर डी जब सी रिस्पेक्ट के में घूमेगा, मतलब कैसे घूमेगा, इस डायरेक्शन में घूमेगा, तो कौन सी डायरेक्शन है, एंटी क्लॉकवाइज। ठीक है, तो एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में घूमेगा तो क्या होगा, R D minus of R D into four distance, one plus two plus one, D से लेके सी तक का डिस्टेंस कितना है, ओके, मतलब आर डी इस फोर से लेके सी तक का डिस्टेंस कितना है, फोर, तो ये हो जाएगा minus of R D into four. उसके बाद कौन सा फोर्स आ रहा है दोस्तों, थर्टी किलोन्यूटन का। तो थर्टी किलोन्यूटन कैसे घूमने वाला है, क्लॉकवाइज, और थर्टी से लेके सी तक का डिस्टेंस कितना है, टू प्लस वन, थ्री है। ठीक है, तो thirty kilonewton into three, okay, और ट्वेंटी किलोन्यूटन इंटू वन, तो यहाँ पे मैं लिख दूँगा plus thirty into three plus twenty into one, तो इक्वल्स टू जीरो। तो मेरे को दोस्तों आर डी की वैल्यू मिल जाएगी, आर डी इक्वल्स टू मिल गया आपको कितना, twenty seven point five kilo newton. Similarly मैं समेशन ऑफ ऑल एफ, अभी आपके पास डी का फोर्स आ गया, अभी आपके पास आरसी निकालना है। आरसी कैसे निकलेगा देखो मैं बताता हूं। जितने भी समेशन ऑफ फोर्सेस है इन वाई डायरेक्शन इस पर्टिकुलर बीम के ऊपर, उसको हम जीरो करेंगे। तो आरसी और आरडी ऊपर के डायरेक्शन में जा रहे हैं, जो भी फोर्स ऊपर के डायरेक्शन में जाता है वो हमेशा पॉजिटिव होता है और ऊपर से जो नीचे आता है वो निगेटिव होता है। ठीक है, सो आरसी प्लस आरडी, ऊपर से कौन कौन से फोर्स आ रहे हैं, बीस और तीस आ रहा है, ट्वेंटी और थर्टी किलोन्यूटन, तो ये क्या हो जाएँगे, minus of twenty minus of thirty equals to zero. तो इससे अभी आपके पास आरडी की वैल्यू है, वो आरडी की वैल्यू रख दो, कितना है, okay just wait a minute, RD की वैल्यू कितनी है, यहाँ पे लिखेंगे आरसी प्लस आरडी है twenty seven point five minus twenty minus thirty equals to zero. तो यहाँ से आरसी की वैल्यू मिल जाएगी दोस्तों, कितनी मिलेगी, twenty two point five kilo newton. ये आरसी आ गया और ये आ गया आरडी। ठीक है, तो दोनों की दोनों फिगर ध्यान में रखते हुए, आरसी और आरडी को ध्यान में रखते हुए हम क्या करेंगे, बेंडिंग मोमेंट के कैलकुलेशन करेंगे। किसके लिए, इस पूरे डायग्राम के लिए। तो वेरी सिंपल है, जब मैं बेंडिंग मोमेंट के कैलकुलेशन करूँगा, ओ ओ just wait a minute, okay, bending मोमेंट ओके कैलकुलेशन, जब मैं बेंडिंग मोमेंट कैलकुलेशन करूँगा तो मैं क्या करूँगा, मोमेंट सी, देखो ये जो है ये सी डैश मतलब क्या हो जाएगा, मोमेंट सी डैश पॉइंट हो जाएगा। ये कौन सा पॉइंट हो जाएगा, मोमेंट डी डैश पॉइंट हो जाएगा। एमसी का ऑलरेडी हमारे पास है, एमसी के ऊपर जो लोड आने वाला है ऑलरेडी हमारे पास है, क्या है एमसी, और ये है हमारा ऑलरेडी एमडी पॉइंट, ठीक है। तो यहाँ पे एमसी इक्वल्स टू जीरो करता हूं, ठीक है, अगर मैं एमसी को जीरो करता हूं तो एमसी डैश के ऊपर जो लोड आएगा वो कितना आएगा, आरसी इंटू वन, बराबर है। सिर्फ ये फोर्स अगर मैं यहाँ पे रोटेट करूंगा आरसी मल्टीप्लाई बाय वन, ठीक है, क्योंकि आरसी क्लॉकवाइज है तो आरसी मल्टीप्लाई बाय वन मतलब एमसी मेरे को मिल जाएगा। तो यहाँ पे देखो मैं एमसी डैश निकालूंगा, M C dash equals to R C multiply by one equals to क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा मेरा twenty two, twenty two point five multiply by one is equals to हो जाएगा twenty two point five kilo newton into metre, ठीक है। नाउ एमडी डैश मुझे निकालना है, तो एमडी डैश कैसे निकलेगा, अभी एमडी डैश देखो, एमडी डैश निकालना है मतलब क्या हो जाएगा, देखो यहाँ पे एक तो आरडी राइट, जो कि सबसे पहले आरसी इंटू थ्री करो, मतलब RC into one plus two three right, minus twenty into two right, twenty into two करना पड़ेगा आपको, ओके, उस हिसाब से आपका निकल जाएगा कैलकुलेशंस, ठीक है, वो आपको करना पड़ेगा यहाँ पे, राइट। तो या फिर आप एक काम कर सकते हैं, स्ट्रेट अवे जो आपका, अ, उस साइड का है, मतलब कौन सा है, एमडी है, एमडी सॉरी आरडी है, आरडी को मल्टीप्लाई कर दो, जैसे हमने इधर किया, तो ये हो जाएगा कितना, कितना हो जाएगा ये क्लॉकवाइज घूम, अभी यहाँ पे इस डायरेक्शन में ऐसा जो घूमेगा वो पॉजिटिव रहता है, ठीक है, ये ध्यान में रखो। तो ये हो जाएगा आपका MD equals to twenty seven point five, MD equals to RD that is, इस तरीके से हम कर लेंगे, ठीक है। तो ये twenty seven point five kilo newton into metre, या फिर अगर करना ही है तो बस ऐसे कर लो, RC into three minus twenty into two, so you will get your answer, ठीक है। अभी ये जो वैल्यूज आई है, दोनों वैल्यूज आई है, इनका यूज करके अभी कैलकुलेशंस यहाँ पे बेंडिंग मोमेंट निकालना पड़ेगा। तो कैसे निकालेंगे, देखो ये डायग्राम है, ठीक है, ये एक पॉइंट आएगा, कितना आएगा ट्वेंटी टू पॉइंट फाइव, ये एक पॉइंट, और दूसरा आएगा कितना है ट्वेंटी सेवन पॉइंट फाइव, ठीक है, ठीक है। तो यहाँ पे देखो इस तरीके से आपको एक ज्वाइन करना पड़ेगा, एक पॉइंट यहाँ पे आएगा, ओके, एक पॉइंट आपका यहाँ पे आएगा और एक पॉइंट जो है वो आपका यहाँ पे आएगा। ये हो जाएगा आपका कितना ट्वेंटी टू पॉइंट फाइव और ये हो जाएगा आपका कितना ट्वेंटी सेवन पॉइंट फाइव, ठीक, ठीक है, ओके, ये दोनों हो गए पॉजिटिव, पूरा positive bending moment, simple bending moment हो जाएगा। ठीक है, इस पूरे वैल्यूज को हम यूज करेंगे हमारे बेंडिंग मोमेंट वैल्यूज के साथ। तो ये जो सारे बेंडिंग मोमेंट आपको दोस्तों यहाँ पे दिख रहे हैं, M A, moment B A, moment F E, ठीक है, इन सबका भी आपको क्या करना पड़ेगा, कैलकुलेशन करना पड़ेगा, मतलब डायग्रामेटिकल कैलकुलेशंस करना पड़ेगा। ठीक है, वो कैसे करते हैं चलो मैं आपको दिखाता हूँ, लेकिन उसके पहले नेक्स्ट पेज पे हम चलते हैं। ठीक है, यहाँ पे हम क्या करेंगे, हमारे जो पोर्टल फ्रेम है उसकी डायग्रामेटिकल रिप्रेजेंटेशन पहले बनाएँगे। ठीक है, इस तरीके से। ठीक है, अभी देखिए मोमेंट ए बी की वैल्यू कितनी है, ये सॉरी यहाँ पे नाम देता हूँ A B C D, okay, E F, और इसके आगे भी एक बीम है, इसके आगे भी एक बीम है, जो कि ये कितना, जी एंड एच। ठीक है, चलो ये मैं इनके डायरेक्शन दे देता हूँ, यहाँ पे ऐसा, ये ऐसा, ठीक है, फिर ये ऐसा जाएगा और ये ऐसा जाएगा। ठीक है, ये एक ऐसा आएगा, ये एक ऐसा आएगा। ठीक है, जो हमारे कैलकुलेशंस आए हुए वही मैं यहाँ पे जल्दी जल्दी ड्रॉ कर रहा हूँ। ठीक है, जब आप न्यूमेरिकल सॉल्व करेंगे you will get to know कि किस, कितने फास्ट आपके कैलकुलेशंस आ रहे हैं, राइट। ओके, जीरो, क्योंकि यहाँ पे कुछ नहीं है, फिक्स हिंज है पोर्शन। ठीक है, बाहर रहेगा आपका क्या, माइनस, ठीक है, अंदर क्या रहेगा, प्लस, ऊपर रहेगा माइनस। ठीक है, बस वैल्यू लिखो। तो यहाँ पे वैल्यू जो है मैं आपको वैल्यू बताता हूँ, ये आएगा आपका कितना, दिस इज योर, अभी यहाँ पे आपको प्लस माइनस नहीं लिखना है, वो प्लस माइनस आपने इन टर्म ऑफ एरो के इसमें आपने रिप्रेजेंट कर लिया। ठीक है, तो मोमेंट ए बी कितना है 23.57, मोमेंट बी ए कितना है 18.87, ठीक है, मोमेंट बी ई एफ कितना है, ठीक है, ये सारी वैल्यू मैं भी लिख देता हूँ यहाँ पे, अ, ये है 14.1, सॉरी मैं एक बार ई एफ लिख देता हूँ, ई एफ है 0, ठीक है, फिर, अ, उसके बाद सॉरी एफ ई 0 है, ई एफ जो है वो है आपका 17.84, 17.84, ठीक है, बी सी जो था वो है आपका 4.6, 4.6, ओके, सी बी जो है वो है आपका कितना 2.92, ठीक है, अंदर लिखो इसको, अभी अब स्पेस नहीं इसलिए मैंने बाहर लिखा है, कोई दिक्कत नहीं है। ठीक है, ई डी जो है, okay, the E D is twelve point, uh, twelve point seven two, twelve point seven two, okay, फिर उसके बाद डी ई कितना है 18.8, ठीक है, उसका बी ई जो है that B E is 14.1, okay, E B कितना है 34.32, ठीक है। उसके बाद सी डी जो है this is coming 3.6, 3.56, okay. फिर डी सी जो है दैट इज 20.87, ओके। फिर जो डी जी है this is D G is, uh, 2.5, okay, and E H is what, uh, is 5। अभी आप बोलेंगे सर माइनस प्लस बोला नहीं, क्योंकि ऑलरेडी मैंने निकाला है, मैंने बस इसमें ड्रॉ एरो के टर्म में वो डायरेक्शंस मैंने ऑलरेडी ड्रॉ कर दी है। अभी चलो बेंडिंग मोमेंट ड्रॉ करते हैं विदाउट वेस्टिंग टाइम। लेकिन इस वीडियो खत्म होने से पहले दोस्तों प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, okay. Please don't forget to subscribe YouTube channel Parag Pal, okay, for getting more video like this, okay. Now let's start. सबसे पहले जब बेंडिंग मोमेंट निकालते हैं दोस्तों, तो यहाँ पे हमें क्या करना होता है ना कि ऐसे अलग-अलग हर एक एलिमेंट को अलग-अलग ड्रॉ करेंगे। एक बीम हो गया, ये यहाँ पे कॉलम हो गया, ये यहाँ पे कॉलम हो गया, ठीक है। फिर उसके बाद ये दूसरा बीम हो जाएगा यहाँ पे, ये नीचे का कॉलम, ये इधर का कॉलम, ठीक है। नाउ अभी सबसे पहले नीचे से ड्रॉ करते हैं, कितना है 23.2, 23.57 है, ठीक है। ये सारी फिगर्स ध्यान में रखो, ये टेबल अभी मैं सीधा सीधा ड्रॉ कर रहा हूँ, ठीक है। ये इधर आएगा ऐसे 23.57, 18.87, ये ऐसे चला जाएगा, ठीक है। This is negative, this is positive, okay. 14 point, ठीक है, ये आएगा, यहाँ पे आएगा आपका कितना 34.32, this is 34.32 and this is 14.1, ठीक है। ये रहेगा आपका 18.87 and this is your what 23.57, ठीक है। ये जो है ये आपका ऐसा जाएगा, लेकिन एक चीज ध्यान में, वो बाद में निकालता हूँ, चलो ठीक है। फिर यहाँ पे ये आएगा आपका, ये जीरो है तो ये इस तरीके से ज्वाइंट हो जाएगा, दिस इज योर 17.84, ठीक है। This is negative, this is positive, okay. और यहाँ पे जो सिंपल बेंडिंग, क्योंकि यूडीएल था तो W L square by eight का फार्मूला यूज करके ये आता है कितना 20, ठीक है। और ये हो जाएगा इतना पोर्शन आपका क्या, this portion is positive, okay, and this portion become negative, ठीक है। सिंपल बेंडिंग मोमेंट को भी तो ओवरलैप करना पड़ेगा दोस्तों, भूलना मत, ठीक है। फिर अभी ये जो है यहाँ पे आपका एक बीम था इस डायरेक्शन में, कितना है 5 है, ओवरहैंग है इसलिए इस, इस तरीके से आएगा 5, ओके। नाउ उसके बाद ऊपर चलो थोड़ा, यहाँ पे देखो ये आएगा इतना 4.6 अंदर 2.32, ज्वाइन मारो, ओके, 2.92, 4.6 प्लस माइनस, इधर लिखो, ठीक है, 18, थोड़ा बाहर ले लो, ऐसे ज्वाइन मारो इसको, ठीक है, स्ट्रेट लाइन ही मारना, ठीक है, ये कितना है 12.72, दिस इज 18.8, ओके, माइनस प्लस यहाँ पे ऐसा खींच लो, कितना है 2.5 माइनस, ठीक है, अभी यहाँ पे एक पॉइंट रहेगा आपका, ठीक है, 3.56, राइट, यहाँ पे एक पॉइंट रहेगा 20.87, ठीक है, इन दोनों को ज्वाइन कर लो पहले ऐसे। नाउ जो बीच के पॉइंट है कौन कितने थे 22.5 जो भी डाउन, अ, हमने निकाले हैं, और ये 27.5। ये कैसे ड्रॉ हो गए, इसको ऐसे ज्वाइन करो, यहाँ पे एक यहाँ पे ड्रॉ करो और इसको यहाँ पे ज्वाइन करो। तो इसके जो वैल्यूज है वो रहेगी कितना, ये रहेगा आपका माइनस, ठीक है, this is your plus portion and this is your minus portion and this portion is simple bending moment area जो हमने ड्रॉ किया, ठीक है, राइट। तो इस तरीके से आपकी बेंडिंग मोमेंट डायग्राम बनेगी। Okay, this is your bending moment diagram. अगर मैं इसको और फाइनल तरीके से बनाऊं जो कि लोग एग्जाम में बनाते हैं, ऐसी तो एग्जाम में ऐसी बनानी चाहिए, बट जो लोग अभी आपके दिमाग में जो आ रही होंगी वो कुछ ऐसे आ रही होंगी, ठीक है, कि सर ने कि सर ने ऐसी क्यों नहीं बनाई पा, तो मैं आपको बता देता हूँ। This will be like this, okay, ये बाहर जाएगी, ठीक है, ये ऐसे आएगी अंदर, ठीक है, फिर ये ऐसे आएगी, ये यहाँ तक ऐसे, ठीक है, फिर उसके बाद ये जो है इस पॉइंट से 12 पॉइंट यहाँ से एक थोड़ा कुछ ऐसा पॉइंट जाएगा आपका, ठीक है, फिर उसके बाद ये बाहर से थोड़ी ऐसे आएगी, ठीक है, फिर ये जो है इस तरीके से रहेगा, ये आपका कुछ इस तरीके से रहेगा, ठीक है, फिर ये यहाँ तक ऐसे जाके ऐसे आएगा, फिर ये ऐसे आके ऐसे आके ऐसे नीचे जॉइंट होगा, ठीक है, और इसके ऊपर भी एक यहाँ पे ऐसे यूडीएल रहेगा, ठीक है। इतना कॉम्प्लिकेटेड डायग्राम बनना है तो ऐसे ना बनना चाहिए, इसलिए हम इसको सेग्रीगेटेड रखते हैं, ठीक है। तो ये कभी भी मत बनाइएगा एग्जाम में, क्योंकि किसी को समझ में नहीं आएगा, ठीक है, अंडरस्टैंड। तो दोस्तों ये वीडियो हमारा यहीं पे समाप्त होता है, ये न्यूमेरिकल हमारा यहीं पे समाप्त होता है। इस सारे नोट्स को मैं मेरे वेबसाइट के ऊपर रखने वाला हूँ, जिसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में एक दो दिन में मिल जाएगी। ओके, वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया। Thank you so much and don't forget to subscribe my channel. Okay, thank you so much guys, have a nice day, bye bye.